हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे ओनलाइन वेप्यूटर चैनल पे हम जो कोर्स कंटिन्यू कर रहे हैं वो है हमारा वर्ट पेस विजट डावलपमेंट यह इस वीडियो कोर्स का हमारा पार्ट नमबर 6 नमबर वीडियो है इस वीडियो सेशन में गाईज हम अपने कोवी 19 विजट के सेटिंग्स को सेट अप करेंगे साथ ही साथ अगर हमने जो पार्ट 1 से पार्ट 5 तक जो डेवलप किया हुआ है उस कोड को हमने इस गिटहव रिपोजिटरी पे कमिट किया है सो अगर आपको वो कोड चाहिए आप यहाँ पर जाके उस कोड को साथ ही साथ डेटाबेस में सेव और इसके बाद हमने अपने फ्रन्ट एंट पर डिस्प्ले किया हुआ है अब जो हम एक नया मिंस लेवल टू फेस का डवलू पी विजट डैवलप करने वाले हैं जहाँ पर हम थर्ड पार्टी एपियाई कंस्यूम करेंगे अगर मैं जाओं गूगल क्रूम पे तो यहाँ पर मैं अगा टाइप करूं लाइक कोवीड नाइटीन एपियाई यह वो थर्ड पार्टी एपियाई है जो कि हम लेवल टू के डवलू पी विजट में हम कंस्यूम करेंगे यहाँ पर जो हमें सकेंड लिंक मिला है लाइक कोरोना वाइरस कोवीड नाइटीन एपियाई हाइफन पोस्ट मैं इस लिंक पर क्लिक करते ही गाईज हमारे पास यह पेज ओपिन होगा यहाँ पर हमारे पास काफी सारे चीज़े हैं तो मैं क्लिक करूँगा इस समरी पे अगर मैं इस यूरल को कॉपी करूँ और हम देख सकते हैं कि यह यूरल हमारा get request टाइप है सो मैं इसे copy करूँगा, paste करूँगा, enter करूँगा और यहाँ पर हमारे पास third party API data है जहाँ पर हमारे पास दो object keys हैं like a global object और एक है हमारे पास countries जो की array of objects है इस global object के help से हम individual data get कर सकते हैं worldwide world world हमारे पास कितने सारे confirmed cases हैं, कितने death हो चुके हैं, as well as कितने recovered हैं साथ ही साथ अगर हम country wise display करना चाहते हैं, so हम इस country वाले array of objects को use करेंगे country wise data को read करेंगे और अपने widget के front end layout पे display करेंगे सो इस video session में हम अपने second level that is level 2 coronavirus means covid-19 APIs की setting करेंगे, like widget setting, अगर मैं जाओ sublime editor यह रहा हमारा first label widget, अगर मैं इस plugins folder के अंदर एक और plugin की main file ctrl s to save owt covid-19 widget.php, इस file के अंदर हम php tags declare करेंगे, साथ हे साथ मैं कुछ comments लिखने वाला हूँ, उन comments के help से हम अपने plugin को अपने wordpress setup में introduce करेंगे, so here हमारा multiline comment, इसके अंदर जो हम use करेंगे, पहला की हमारा होगा called plugin name, owt covid-19 widget, यहां पर होगा हमारा next key called author, like online, web tutor, next होगा हमारा version 1.0, next की होगा हमारा description, this is a widget which is going to display covid-19 stats, साथ ही साथ इन की इस के अलावा अगर हमें like author url, plugin url अगर पास करना हो, तो हमारे पास different different keys है, so मैं उन keys को नहीं पास करूँगा फिलाल, so यह है हमारा basic information जिसके help से हमने अपने plugin के like introduction में available करा दिया हुआ है, अगर मैं जाओ अपने wordpress setup में, plugins और हम देख सकते हैं हमारा covid-19 widget plugin अवेलेबल है हमारे इस plugin store में, अगर मैं click करूँगा अक्टिवेट पे, now plugin activated, यहाँ पर हमारे पास plugin name, plugin description, author name, और यहाँ पर हमारा version number है, अब basic architecture को हम लिखने वाले हैं, जो कि हमें लिखना चाहिए, अगर हमें custom widget wordpress में develop कर रहे हैं तो आपको याद हो हमने वही architecture same हमने अपने phase 1 level 1 widget development में follow किया था, so class OWT COVID-19 widget और इसे हम extend करेंगे WP widget class है, इसके अंदर जो हमारे पास methods होंगे called construct method, form method, update method as well as widget method, so public function construct public function हमारे पास होगा form method, next होगा हमारे पास public function, update method, next होगा हमारे पास public function widget method, so यह है guys हमारा construct method, जिसके help से हम अपने widget को like इसकी it's name और other attributes को define कर सकते हैं, so widget, properties, form method के help से हम admin layout create कर सकते हैं, so admin layout, create admin layout, update method के help से हम अपने widget के values को database में save कर सकते हैं, so save to database, और simply हम कहा सकते हैं save widget value to database, जो हमारा widget method होगा, इस method के help से हम अपने widget के layout को like अपने front end पे display कर सकते हैं, so display widget output to front end, so यह रहा हमारा basic architecture widget develop करने के लिए, मैं जाओंगा अपने इस construct method के अंदर और इसके अंदर हम widgets के properties को define करने वाले हैं, so parent construct, यह रहा हमारा parent constructor, इसके अंदर सबसे पहले हमें अपने widget के id को specify करना है, so owt covid19 widget, साथ ही साथ हमारा widget title name, so owt covid19 widget, उसके बाद में एक action hook हम add करेंगे called add action, वो होगा हमारा widgets innate, यह वो action hook है जो की widget installation के वक्त trigger होता है, so second parameter में हम एक like function name pass कर सकते हैं, so फिलाल हमारे पास कोई ऐसा function नहीं है, so हम एक anonymous function declare करेंगे, so यह रहा हमारा anonymous function, इस function के अंदर हम अपने sidebar like widget को register करेंगे, so हमारे पास जो method है called register underscore widget और इस function के अंदर हम अपना class name pass करेंगे, so अगर मैं save करूँ, browser पर जाओ, reload करूँ, plugin हमने activate किया हुआ है, appearance, widgets, और इसके अंदर हम देख सकते हैं कि हमारे पास like widget नहीं आई है, available नहीं है हमारे पास, और वो इसलिए नहीं है, I think क्योंकि हमने class बनाया हुआ लेकिन इस class के instance को create नहीं किया है, so मैं copy करूँगा, और यहां पर करूँगा like owt, covid19 widget, new, और यह रहा हमारा class, so यह है हमारा object, so owt, covid19, object, so अगर मैं save करूँ, class को call करते ही हमारा construct method insalize हुआ, इस construct method के call करते ही हमारा parent constructor हमारे attributes को define किया, साथ ही साथ हमने action hook के जर्ये widget in needs के help से हमने अपने widget को register किया, so अगर मैं save करूँ, reload करूँ, so इस list में अब हमारे पास owt, covid19 widget नाम का widget available हो चुका है, so फिलाल हमारे इस like widget code में हमारे पास कोई भी form layout नहीं है, update layout नहीं है, साथ ही साथ widget code नहीं है, इन सारे methods के उपर हम next video से work करेंगे, साथ ही साथ हम अपने covid19 की API को use करके data को display करने वाले हैं, so इस video session में guys, अगर आपको कोई भी doubt हो, आप हमारे लिए comment ड्रॉप कर सकते हैं, so for this video session guys, thank you for watching and have a great day.